इंडोर पैटियो जो इसमें आपको स्नूकर टेबल भी मिल जाती है और साथ में आपको home theatre भी मिल जाता है और वन बेडरूम जो कि बहुत ही लग्जरी। यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस के ऊपर पार्क है और इसके अंदर आपको मिलता है Full Basement. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं Harmain Real Estate से एक दोबारा आया हूँ और आपको घर दिखाने के लिए आया हूँ। जो घर आप देख रहे हैं DHA phase phase five की टॉप लोकेशन मतलब एच ब्लॉक के अंदर वाक़ है। यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस के ऊपर पार्क है और इसके अंदर आपको मिलता है Full Basement. Basement के अंदर आपको मिलता है अब तक का सबसे बड़ा इंडोर पैटियो जो इसमें आपको स्नूकर टेबल भी मिल जाती है और साथ में आपको home theatre भी मिल जाता है और वन बेडरूम जो कि बहुत ही लग्जरी और ख़ूबसूरत बेड है। ये एक हमारे रिटायर्ड आर्मी पर्सन है जो कि शौक से काम करते हैं और घर बना के बेचने का काम करते हैं और ये हर साल में डेढ़ साल बाद में बाद एक या एक या, या दो ऑप्शन रेडी करते हैं और उसको फिर सेल करते हैं। और इनकी प्राइस सबसे बेस्ट होती है और वर्कमैनशिप इनकी बहुत बेहतरीन होती है। ये अपने काम एक्सपर्ट है और वाकई ही ये एक सिविल इंजीनियर इंसान है। उसके साथ यहाँ पर हमें बाहर की तरफ अगर डिटेल की बात करें तो एक चार गाड़ी की पार्किंग मिलती है जिसमें आप दो बड़ी और बहुत छोटी साइज़ की दो गाड़ी खड़ी कर सकते हैं। लेकिन अदर एरिया जो हमारा लैंडस्केप का है, जैसे आप देख रहे हैं इसका एलिवेशन बड़ा फ्यूचरिस्टिक है और उसके साथ साथ फिर यहाँ पर हमारे पास कुछ प्रोफाइल लाइटिंग यूज़ की हुई है, फिर लैंडस्केपिंग बड़ी अच्छी का अच्छी तरह से सेट किया हुआ है। यहाँ पर थोड़ा सा एरिया को डेकोर किया हुआ है, इसके अंदर हमें यहाँ पर फायर प्लेस मिल जाती है और फायर प्लेस के साथ हमें यहाँ पर ट्रैवर्टीन स्टोन मिल जाता है। तो ओवरऑल ये इसका आउटर लुक्स है। अगर हम अंदर की बात करें तो जब आप अपने लॉन से घर के अंदर एंटर होते हैं तो यहाँ पर आपको गैंसा साइज़ के बड़े ग्रेनाइट स्टेप्स मिलते हैं जिससे हम घर के अंदर एंटर हो जाते हैं। तो यहाँ पर दरवाजे का साइज़ भी काफ़ी चौड़ा है, ऑलमोस्ट को सात फुट चौड़ा दरवाज़ा लगाया हुआ उन्होंने। जब हम एंटर होते हैं तो एंटर होते हुए आपको डबल हाइट लॉबी मिलती है जो कि बहुत ही खूबसूरत है और ऊपर इसके आपको शैंडलियर जो मिलते हैं वो बहुत ज़बरदस्त है। आप देख रहे हैं कि शैंडलियर की जो कटिंग है और ये सारे आ, आप कह सकते हैं कि एक शैंडलियर नहीं है, छोटे छोटे काफ़ी शैंडलियर जोड़ के ना बनाया हुआ है। यहाँ पर हमारे पास एक डमी पियानो मिल जाती है और नीचे हमें ब्लैकिश डार्किश टून में हमें फ्लोरिंग मिल जाती है। जब एंटर होते हैं तो आपके लेफ्ट हैंड पे आपको स्टेयर मिल जाती है, यहीं से स्टेयर्स कुछ ऊपर और कुछ basement में जा रही होती है। हमारे एक्सट्रीम राइट हैंड के ऊपर हमें यहाँ पर मिलता है ड्राइंग रूम, ड्राइंग रूम और साथ उसके dining room. Drawing room full furnished है, पूरा का पूरा घर फर्नीचर है। इसमें यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक फायर प्लेस मिलती है, यहाँ पर एक चार बाई आठ की बड़ी टाइल और उसके साथ कुछ वुड का काम मिलता है और यहाँ पर आपको मिलते हैं इसके वॉलपेपर्स। तो ओवरऑल ये आप कह सकते हैं कि बड़ा ही डिसेंट सा घर बना हुआ है। इसमें वो बाकी घरों वाले शशके इतने नहीं हैं, लेकिन ओवरऑल घर अच्छा बना हुआ है, खूबसूरत बनाया हुआ है उन्होंने। यहाँ पर डाइनिंग टेबल मिल जाते हैं, चेयर्स उन्होंने रखी हुई है काफ़ी सॉलिड टाइप करके, ठीक है। और क्वालिटी जो है ना वो भी अच्छी है, लेकिन इतनी अच्छी नहीं है जितनी कि वो मतलब बाकी आजकल बाकी घरों में लग रही है। इसी वजह इसी वजह से इसकी प्राइस भी काफ़ी मुनासिब है। प्राइस आपको हम चल के आगे बताएंगे कि इसकी कितनी प्राइस है, उसकी वजह क्या है कि इतनी प्राइस क्यों क्यों कर रहे हैं। यहाँ से हमारा डाइनिंग का एक्सेस है, ठीक है, सॉरी किचन, मेन किचन का एक्सेस है, लेकिन हम आपको मेन लॉबी से दिखाते हैं ताकि आपको घर के मैप की समझ आ जाए।
तो व्यूअर्स ये इसका ड्राइंग डाइनिंग था। यहाँ से आपको लेके चलते हैं घर के बाकी एरिया की तरफ। आपको बताता चलता हूँ कि ये जो एरिया डबल हाइट लॉबी है, इससे ही आपका बेसमेंट का रास्ता, इससे ऊपर फर्स्ट फ्लोर के जाने का रास्ता है। इसके ऊपर शैंडलियर लगाया हुआ है जो कि बड़ा बेहतरीन है और साथ इसके साथ ट्रेवर्टीन लगा हुआ है। ये राइट हैंड पे हमारे, मेरे राइट आपके लेफ्ट हैंड के ऊपर यहाँ स्टेयर्स के नीचे ही पाउडर रूम है। अब यहाँ से चलते हैं हम, ये एरिया आता है फैमिली एरिया, जहाँ पर आपको लिविंग एरिया मिलता है। लिविंग एरिया के साथ साथ आप देखते हैं कि यहाँ पर नीचे कॉल लेदर्स की रेप्लिकाज रखे हुए हैं, साथ में इधर एलसीडी मेन लगी हुई है, यहाँ पर सोफ़ा पड़ा हुआ है। बाकी यहाँ पर उन्होंने टेक्सचर पेंट किया हुआ है जो कि अच्छी क्वालिटी का, इतना बुरी क्वालिटी का नहीं है। उसके सामने हमारे पास किचन मिल जाता है। किचन जो है ना बाकी घर की चीज़ों के मुताबिक किचन थोड़ा सा बेहतर है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर एक शैंडलियर लगाया हुआ है उन्होंने, कुछ यहाँ पर फिर ना कैबिनेटरी डबल हाइट की दे दी है, एसीज जो है ना ग्री की दे दी हैं, तो ये अच्छी बात है जो कि अच्छी चीज़ें लगाई हुई उन्होंने। बाकी ये चाइनीज़ सारी फिटिंग्स हैं, जितने भी संकन एरियाज़ हैं उसके सिंक एरियाज़ हैं। बाकी माइक्रो ओवन, बेकिंग ओवन ये आपको टिपिकल पाकिस्तानी मिलते हैं, है तो इम्पोर्टेड है लेकिन सिग्नेचर ब्रांड के हैं। हायर का आपको ये फ्रिज मिल जाता है टेन ईयर वारंटी के साथ। उसके बाद हम यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर उन्होंने एक ये कंसोल रखा हुआ है जो कि सॉलिड वुड का बना हुआ है। उसके बाद हम यहाँ पर आते हैं तो हमें ये एक बेड यहाँ पर मिल जाता है इसका। ये बेड इसका ग्रीनिश टोन में है। यहाँ वॉल पे उन्होंने कुछ ये गोले लगाए हुए हैं। उसके बाद सीलिंग्स में जो लाइट्स हैं। ओवरऑल अगर मैं घर की बात करूँ तो घर तो भाई DHA का कोई भी हो तो अच्छा होता है, लेकिन ये अगर क्वालिटी वाइज करूँ तो क्वालिटी वाइज चीज़ें बहुत अच्छी लगी हुई हैं, पर बहुत एक्सपेंसिव चीज़ें नहीं लगी हुई, सिंपल सिंपल चीज़ें लगी हुई हैं। उसके बाद यहाँ एंटर होते हैं तो यहाँ पर हमारे पास ये एक वेंटी आई है जो कि बड़ी खूबसूरत है, कोरियन की है। उसके बाद मिक्सर्स आ गए हैं, लेकिन सब मिक्सर्स है ये सारे सिंपल है, पाकिस्तानी है। सिर्फ इन्होंने जो लगाए हुए हैं ये हैंगिंग कमोड्स ये ग्रोही के हैं। शावर एरिया आ जाता है और यहाँ पर हमारे पास इसका ये वार्डरोब एरिया आ गया है। ठीक है, काम बेसिक जो काम की आप डेफिनेशन है वो अच्छी है, सफाई सुथराई घर में बहुत अच्छी है, लेकिन ये कोई ब्रांडेड कोई चीज़ इसमें ख़ास नहीं लगी हुई। उसके बाद हम यहाँ आते हैं तो ये हमारा आ गया मास्टर बेडरूम। मास्टर बेडरूम में इन्होंने क्या किया कि इन्होंने पूरी वॉल्स को ट्रेवर्टीन पत्थर के साथ रेप्लिका किया। उसके बाद यहाँ बेड मिल गया, साथ नाइट स्टैंड्स हैं जो कि ये सॉलिड वुड के हमारे फर्नीचर आ गया। यहाँ इस तरह एंटर होते हैं, सामने हमें मिल जाती है एक सिंगल वैनिटी, लुकिंग मिरर है। यहाँ पर हमारे पास कुछ स्टेप अप करके कंसील्ड जकूजी लगी हुई है और साथ शावर एरिया मिल रहा है। शावर कैबिन के अंदर हमारा रेन शावर है और मिक्सर है और यहाँ पर हैंगिंग कमोड मिल जाता है जो कि ग्रोही का है। उसके बाद वार्डरोब कुछ बेहतर बनाई है इन्होंने, काफ़ी बेहतर। आप देख सकते हैं कि ये देखें, ये वार्डरोब के लेफ्ट राइट के ऊपर इन्होंने प्रोफाइल लाइटिंग की हुई है, साथ में ये देखें वो लाइटिंग अच्छी लग रही है। वार्डरोब बेहतरीन बनाई हुई है, डोर हैंडल्स भी अच्छे हैं। अब चलते हैं हम इसके फर्स्ट फ्लोर की तरफ। फर्स्ट फ्लोर की तरफ हमें मिलते हैं तीन बेडरूम इसके।
जैसे हम यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर हमारे पास एक ब्रिज मिलता है, जिस तरह आप, आप आ रहे हैं सामने तो लेफ्ट राइट आपके पास हैंगिंग्स है, मतलब ओपन है, ओपन लुकिंग टू बिलो। और साथ आप यहाँ पर आते हैं तो ये आपके पास ये लॉबी मिल जाती है। यहाँ पर एक कंसोल पड़ा हुआ है, कंसोल के साथ हमारे यहाँ पर बेड आ गया। ओवरऑल साढ़े आठ फुट के दरवाजे हैं और घर के अंदर जो वॉलपेपर है वो भी अच्छा यूज़ किया हुआ है। अगेन क्योंकि ये इनका I think first experience है फर्नीचर के साथ, फर्नीचर मुझे इतना पसंद नहीं आया क्योंकि मैंने भी रिव्यू देना होता है। तो बाकी की जो वर्कमैनशिप है वो बेहतरीन है, बहुत बेहतरीन है, बहुत खूबसूरत वर्क, वर्कमैनशिप है। मतलब आप वुड की पॉलिश हो गई है, दरवाज़ों की डिटेल हो गई है, और फिर वॉलपेपर लगाने का तरीका हो गया, इसके ऊपर जो बाकी डिटेल है वो काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर हम आते हैं, यहाँ पर हमारे पास टिपिकल एक तरीके से ये हमारे पास ये वैनिटी आ गई, लुकिंग मिरर है, ये शावर कैबिन आ गया, उसमें यहाँ पर हमारे पास वॉल माउंटेड शावर है, उसके साथ यहाँ पर हैंगिंग कमोड आ गई। ये अच्छा किया है कि जितने भी कमोड है वो हैंगिंग कमोड्स हैं और सारे के सारे ग्रोही के हैं। यहाँ पर वार्डरोब्स आ गई हैं, वार्डरोब्स में हैंगिंग है, सिंपल एच की शीट्स हैं। दरवाजे जो है ना वुड वर्क का काम अच्छा हुआ हुआ है, फ्लोरिंग टाइल अच्छी लगाई हुई है। और घर की सबसे प्लस बात है कि लोकेशन बहुत अच्छी है। लोकेशन जो है ना वो यहाँ की आप कह सकते हैं कि वन ऑफ टॉप लोकेशन है एच ब्लॉक। और ये और साथ में प्लस ये बात है कि ये घर प्राइस वाइज बहुत मुनासिब है, बाईस करोड़ उसकी डिमांड है, Full Basement है। यहाँ पर हमारे पास ये लाउंज आ गया, उसके साथ यहाँ पर हमारे पास टाइल आ गई है, प्रोफाइल लाइटिंग है, कुछ यहाँ पर डब्ल्यू पी वी शीट्स लगी हुई हैं, छोटा सा कंसोल भी दिया हुआ है, आपकी मीडिया वॉल यहाँ पर सेट हो सकती है। फिर ये आपके पास एक राउंड, हाफ राउंड एक सोफ़ा आया था और इसकी बैक पे आपके पास एक छोटा सा किचनेट आया था। किचनेट जो है ना उसमें आपको बेसिकली एक सिंक मिल रहा है यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर आपके पास हॉट प्लेट मिल रही है जो कि इलेक्ट्रिक चलती है। उसके बाद ये कुछ कैबिनेटरीज हैं ऊपर भी और नीचे भी। तो उसके नीचे फ्लोरिंग पे यहाँ पर डार्क टाइल लगा दिया है। हमारे इस तरफ बैक साइड के ऊपर ये हमारा लेफ्ट हैंड के ऊपर जो है टेरेस एरिया आता है, लेकिन इसकी तरफ हम बाद में आते हैं, पहले आपको ये दिखाते हैं। यहाँ पर एक पिंकिश बेड आ गया। अब जो हम आपकी क्या नाम है फीमेल है, बच्चियाँ हैं, छोटी लड़कियाँ हैं, गर्ल्स हैं, उनके लिए बेड काफ़ी बेहतर है। कुछ पिंकिश पिंकिश रख दी है, लेकिन अगेन आप मैप लोकेशन एरिया वाइज की बात करें तो वो बहुत बेहतरीन है। डिमांड इसकी जो है ना बेसिकली बाईस करोड़ रुपये डिमांड है। जिस लोकेशन पे घर अवेलेबल है इसकी प्लॉट की कीमत जो है ना तकरीबन आप कह सकते हैं कि दो करोड़, सात करोड़ सत्तर पचहत्तर लाख रुपए के खाली प्लॉट प्लॉट ही है। प्लॉट बहुत वी आई पी लोकेशन पे है और कंस्ट्रक्शन लेआउट बहुत अच्छी अच्छी तरीके से बनाया हुआ उन्होंने। ये बेड इसका बहुत खूबसूरत है। ये बेड जो है ना इसमें ये कि थोड़ा सा मॉडर्न टच है, वॉल्स के ऊपर उन्होंने पैनलिंग की हुई है और ओवरऑल थीम इसका बेहतर है। फर्नीचर की जो क्वालिटी है वो भी अच्छी है, खूबसूरत रखी हुई है। यहाँ पर हमारे पास ये आता है इसका ऊपर का फर्स्ट फ्लोर का ये मास्टर बेड है। यहाँ पर एक वेनिटी आती है और उसके साथ यहाँ पर लेफ्ट हैंड के ऊपर हमारे पास ये आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास वार्डरोब्स आ जाती है। ये जो एरिया ना यहाँ पर ऊपर हमारे पास एक टब आ गया इजीली गोल्ड कलर के साथ साथ जिसके ना जो अप्लाइंसेज हैं गोल्ड कलर की हैं। ये हमारे पास शावर एरिया आ गया और ये हैंगिंग कमोड एरिया आ गया। यहाँ पर टाइल भी काफ़ी बड़े साइज़ की यूज़ की है उन्होंने।
ये बेड मुझे पूरे घर में अच्छा लगा है और एक बेसमेंट में एक बेड है वो अच्छा लगा है। यहाँ पर हम आते हैं तो ये हमारा टेरेस एरिया है। टेरेस जो है इसका बहुत अच्छा डेवलप किया हुआ उन्होंने, ऊपर सीएनसी और ग्रेडिंग के साथ बनाया हुआ उन्होंने। फिर यहाँ पर हमारे पास ये आप कह सकते हैं कि एक बड़ा ही खूबसूरत और बहुत ही एंटीक कलर का, एंटीक डिज़ाइन का हमारे पास एक झूला आ गया, बच्चे इस पर बड़ा इंजॉय कर सकते हैं। फिर स्टेप अप डेक है, इसके ऊपर आप बेंच भी बने हुए हैं, इसके ऊपर आप फर्नीचर भी रख के, तो जिस तरह आज का वेदर है बड़ा अच्छा, तो अच्छी ठंडी ठंडी हवा चल रही है, यहाँ बैठने का आपको बड़ा मज़ा आएगा। ओवरऑल हम चलते हैं नीचे बेसमेंट की तरफ। बेसमेंट के साथ, बेसमेंट से पहले ना आपको दिखाता हूँ कि आप दो तीन स्टेप नीचे होंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा पाउडर रूम इसका। आपको बताता चलूँ कि इसकी दीवारों पे सारा नोवा पेंट्स किया हुआ उन्होंने। नोवा तो खैर नहीं है, टेक्सचर पेंट है बेसिकली, लेकिन मैं इसको हमेशा नोवा ही कहता हूँ क्योंकि लाने वाले नोवा वाले ही है इस पेंट को। जैसे आप एंटर होते हैं तो इस लॉबी में आपको फर्स्ट राइट हैंड के ऊपर आपको बेड मिलता है और बेसिकली बेड आपको मिलता है राउंड, बिल्कुल गोल मिलता है। इसके अंदर फिर आपको बेड भी गोल मिलता है और इसका रूम भी सारा पूरा सर्कल है। तो यहाँ पर कुछ पैडिंग की हुई है, ग्लास लगाया हुआ है, कुछ यहाँ पर शीट्स लगी हुई हैं, पेंट को काम किया हुआ है। उसके बाद अगर हम देखते हैं इसका वॉशरूम, तो वॉशरूम भी इसका काफ़ी अच्छा है। ये देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास ना ये वाइट एंड ग्रीनिश डार्क में वॉशरूम की पूरे थीम है। यहाँ पर बड़ी टाइल लगी हुई है तीन बाई छः की, इस तरह फिर मिरर यहाँ पर लगाया हुआ है। उसके साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये शावर एरिया है, ऊपर से रेन शावर है और यहाँ पर हमारे पास मिल जाता है जकूजी जो कि फुली ऑटोमेटिक है, साथ ग्रेनाइट्स लगे हुए हैं, बाहर विंडोज़ भी है इसकी। उसके बाद ये सॉलिड वुड में बनाया हुआ एक कंसोल आ गया, काफ़ी खूबसूरत है, बेसिकली एंटीक चीज़ है। यहाँ पर आते हैं तो ये इसका टीवी लाउंज है। टीवी लाउंज जो है ना उसके सामने इधर क्या नाम है इसकी एलसीडी लग जाएगी और उसके अलावा बेसिकली इसका जो खूबसूरत एरिया है ना वो ये है। आप कह सकते हैं कि ये ये इसका home theatre है। और home theatre जो है ना, home theatre इस तरह है कि भैया आप इसको बटन दबाएंगे तो ये आपकी आपको रिलैक्स कर देगा, ठीक है, ऐसे करके बस। और इसमें कोई ख़ास ऐसी चीज़ नहीं है, ऑटोमेटिक है। और उसके साथ आप अगर जाते हैं इसके बाकी चीज़ों को तो सॉफ्ट लेदर है और काफ़ी मज़ेदार एरिया है। इसमें आपको प्रोजेक्टर मिल जाता है, आपको प्रॉपर home theatre मिल जाता है और उसके बाद आपको स्क्रीन मिल जाती है। हम यहाँ पर आते हैं, ये एरिया कुछ मुझे बेहतर लगा है जो कि बहुत खूबसूरत एरिया है। ये देखें, ये है इसका ऊपर का एरिया जहाँ पर उन्होंने नीचे सारी खूबसूरत टाइल लगाई हुई है। उसके साथ हमारे यहाँ पर जो ये आप देख रहे हैं, ये हमारी एक वॉल बनाई हुई है जिसमें आपका इलेक्ट्रिक फायर प्लेस दी हुई है। और बेसिकली ये जो एरिया है ना यहाँ से ऊपर, ये ओपन टू स्काई है, तो बारिश का पानी भी आ सकता है, उसके अलावा आपकी फ्रेश एयर भी आ सकती है। और यहाँ पर उन्होंने रखा हुआ है काफ़ी छोटे साइज़ का, आप कह लें कि बिलियर्ड रखा हुआ है, लेकिन इसको आप क्या कहते हैं कि इसकी जगह बड़ा भी रख सकते हैं और इनफैक्ट जितनी बड़ी जगह है तो यहाँ पर आप फुल साइज़ का भी रख सकते हैं। और स्नूकर टेबल जो है ना, ये यहाँ पर सूट नहीं करता, लेकिन आपके छोटे बच्चों के लिए बेहतरीन है। बाईस Crore इस घर की डिमांड है, प्राइस निगोशिएबल है। DHA Phase 5 की टॉप लोकेशन है और यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पे पार्क, मस्जिद, सेक्टर शॉप्स है और साथ ही वतीन चौक का एरिया है। अभी Harmain Real Estate & Builders के चैनल के ऊपर जाएँ, मज़ीद इस तरह की वीडियोस भी इसके ऊपर अवेलेबल है। और अगर आपका बजट कम है तो आप हमें ज़रूर बताएं, हम आपके बजट में आपको ऑप्शन ज़रूर दिखाएंगे। रिसेंटली हमने 1 कनाल का बारह साल पुराना घर बेचा है और आपको पता है कितने में बेचा है? साढ़े पाँच Crore रुपए में। तो हमारे पास ऐसी ऑप्शंस भी हैं, ज़रूर एक दफ़ा ट्राई ज़रूर करें। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।